नमस्ते, कैसे हैं आप? और स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में बेसिकली हम डिस्कस करेंगे Inbound Marketing कैसे क्या होता है और किस तरीके से आप Inbound Marketing के माध्यम से अपने बिजनेस के बिजनेस का प्रमोट कर सकते हैं, कस्टमर पा सकते हैं, लीड जनरेट कर पाएंगे। और ये बहुत ही एक अच्छा मीडियम हो जाता है, एक्चुअली फ्री में भी आप इसको कर सकते हैं कि अगर आप, आप आपके बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, कस्टमर पाना चाहते हैं, this is a very effective tool, this is a very effective marketing strategy जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको आइदर बहुत कम खर्चा होगा या आपको ये फ्री में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि जब भी आप मार्केटिंग करते हैं, मार्केटिंग क्या होता है, it's a pull strategy, आप कस्टमर को अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं। तो जब भी आप आकर्षित करना चाहते हैं तो वहाँ पे पैसा खर्चा करना पड़ता है। तो पर यहाँ पे अगर आप Inbound Marketing इस्तेमाल करते हैं, Inbound Marketing के माध्यम से आप विदाउट एनी कॉस्ट, मतलब बहुत ही कम कॉस्ट में या विदाउट एनी कॉस्ट आप कस्टमर को अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं। Inbound का मतलब होता है कि आपकी तरफ आ रहा है, Outbound मतलब आप वहाँ पे उनको बुला रहे हैं कि आइए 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 आइए। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो अभी चलिए बात करते हैं इसके डिटेल्स में। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आपको पता है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए ताकि हम आपको मदद कर पाएँ। उसी तरीके से यहाँ पे इस चैनल पे हम बहुत सारे बिजनेस गाइड्स तैयार कर रहे हैं ताकि आपका जो भी बिजनेस आप शुरू कर रहे हैं तो उसमें आपको मदद मिल सके। तो आप कौन से बिजनेस का business guide देखना चाहते हैं तो I am trying to ये चैनल जो है थोड़ा सा मैं इसका जो ओवरव्यू है थोड़ा सा मैं चेंज करना चाहता हूँ, क्योंकि इसको मैं अभी थोड़ा सा स्टार्टअप स्मॉल बिजनेस की तरफ ओरिएंट कर रहा हूँ। तो बीच में मैं क्या कर रहा था कि आपका रेगुलर बेसिस में बिजनेस स्टडीज़ बना रहा था। अभी मेरा टारगेट ये है कि किस तरीके से आपको useful marketing tips, branding, sales के बारे में मैं आपको सिखा सकूं, ताकि आपका जो बिजनेस है आप घर से शुरू कर रहे हैं, कहीं से भी आप शुरू कर रहे हैं, उस बिजनेस को आप सक्सेसफुली शुरू कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। तो और इसी के साथ साथ ये आर्टिकल अगर आप पूरा पढ़ना चाहते हैं तो बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, एक ओवरव्यू में आपको सिखा रहा हूँ, ये लेक्चर टाइप का है। It's not an entertainment video, it's basically educational video. तो एडुकेशनल वीडियो की तरीके से इसको देखें, थोड़ा सा टाइम लगेगा। ऊपर जो है आप जैसे देख पा रहे हैं कि 1.5x में इसको फास्ट में प्ले करके आप देख सकते हैं ताकि आप आसानी से जल्दी जल्दी इसको कंज्यूम कर सकें। तो सबसे पहले जैसे मैंने बताया कि आपका Inbound Marketing जो होता है, यहाँ पे जब भी मार्केटिंग आप कर रहे हैं तो आप डिफरेंट डिफरेंट चैनल के माध्यम से कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं प्राइमरीली फोकस कर रहा हूँ सोशल मीडिया, मतलब जो ऑनलाइन डिजिटल डिजिटल मार्केटिंग होता है उसके अंदर आप Inbound Marketing को करते हैं। तो मैं अभी ऑनलाइन मार्केटिंग के बारे में बात करूँगा, ऑनलाइन मार्केटिंग पे फोकस करके मैं इसको डिस्कस करूँगा। तो यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं कि आपका जो चैनल होता है, मार्केटिंग होता है, तो आप मार्केटिंग अलग-अलग तरीके से कर पाएंगे। आपको सही चैनल इस्तेमाल करना पड़ेगा, कंटेंट के माध्यम से आप जो है मार्केटिंग करेंगे। यानी यहाँ पे प्राइमरी जो प्राइमरी जो ड्राइविंग फोर्स होता है वो होता है content, and basically creating an engaging environment for your customers और you know people who are interested in your product और सर्विस। सो अलग अलग टूल्स होते हैं यहाँ पे। अलग अलग टूल्स कौन से हैं? सोशल मीडिया हो जाता है, Email marketing हो जाता है, Whatsapp मार्केटिंग होता है। आप एसईओ को इस्तेमाल कर सकते हैं और आप अपने वेबसाइट में भी lead generation कर सकते हैं। तो अगर आपका खुद का वेबसाइट नहीं है कोई इशू नहीं है, आप अपना वेबसाइट भी लॉन्च कर सकते हैं। अगर आप देख रहे हैं कि मेरा वेबसाइट बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है तो आप Youtube, Facebook, सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर सकते हैं लीड जनरेट करने के लिए। वहाँ पर आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल सकते हैं, फ़ोन नंबर डाल सकते हैं, वहाँ से कस्टमर जो है आपको रीच आउट कर सकते हैं बहुत ही ईजिली।
तो यहाँ पे आपको Inbound Marketing, जब भी कोई मार्केटिंग स्ट्रैटेजी होता है तो मार्केटिंग स्ट्रैटेजी का मेन मकसद होता है कि किस तरीके से कस्टमर को अपनी दुकान में लाया जाए या आपका जो भी प्लेटफॉर्म या जो भी है कस्टमर को किस तरीके से अपनी तरफ आकर्षित किया जाए, और एंड रिजल्ट ये होता है कि कैसे मैं वहाँ से सेल जनरेट कर सकूँ। तो आपका फाइनल ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि आपका कस्टमर को अपनी तरफ आकर्षित करना है, अपने ब्रांड के बारे में उसको बताना है, उसको इन्फॉर्म करना है, उसको अवेयर करना है, उसको प्रोडक्ट एंड सर्विस के बारे में अवेयर करना है, उसके बेनिफिट्स के बारे में अवेयर करना है, फिर उसको अपनी दुकान में लेके आना है, अपने प्रोडक्ट एंड सर्विस का बेनिफिट्स दिखाना है और अपने प्रोडक्ट को उसको सेल करना है, अपने सर्विस को उसको सेल करना है। That is your final objective. और यहाँ पे पूरा जो सेल्स प्रोसेस है उसी के अंदर आता है आपका क्या, मार्केटिंग प्रोसेस। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और यहाँ पे Inbound Marketing के माध्यम से ये होता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप उनको अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं। This is how it works. So inbound marketing is a broad and powerful term that refers to any marketing technique that uses online channels to attract and retain customers. Retain customers, आपको समझना पड़ेगा कि एक बार आपने आपसे प्रोडक्ट परचेज कर लिया, आपने उसका नया वर्जन निकाला है, आपने उसका एक सस्ता वर्जन निकाला है, आपने उसका डिस्काउंट दे रहे हैं, मे बी महीने में एक बार दे रहे हैं, साल में दो बार उसका स्टॉक क्लियरेंस आप दे रहे हैं, तो आपका ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है उसको अगर आप अपडेट करके रखते हैं तो वो फिर से आपके पास आके आपका प्रोडक्ट और सर्विस परचेज करेगा। तो यहाँ पे Inbound Marketing एक बहुत ही अच्छा जरिया हो जाता है आपको अपने कस्टमर के साथ कनेक्ट करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर करने के लिए, उनको अपने पास लेके आने के लिए। यहाँ पे मेन टेक्निक जो आपको यूज़ करना है वो है lead generation. Lead generation मतलब आप उसको लेके आ रहे हो, उसका डेटा कलेक्शन कर रहे हो ताकि आप उसको कॉल बैक करके प्रोडक्ट सेल कर सकें। Email marketing यानी रीच आउट करने के लिए आप Whatsapp के माध्यम से भी आप उनको रीच आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट हो जाता है सोशल मीडिया के माध्यम से आप उनको अपडेट कर सकते हैं। अगर आपका खुद का वेबसाइट नहीं है, सोशल मीडिया के माध्यम से आप आपका जो ऑडियंस है उसको भी ग्रो कर सकते हैं, उनको रेगुलर अपडेट दे सकते हैं। So these are the three main ways of making inbound, of doing inbound marketing. Lead generation जैसे आप कर पा रहे हैं कि वहाँ पे आप बोल सकते हैं कि आप मुझे कॉल कीजिए, आप मुझे Whatsapp कीजिए, आप मुझे मेल कीजिए, lead generation हो गया, या आप मेरे वेबसाइट में जाकर फॉर्म फिलअप कर दो, वो हो जाता है lead generation. Email marketing यानी Email marketing या Whatsapp मार्केटिंग का मतलब होता है कि आप उनको रेगुलर बेसिस में अपडेट दे रहे हैं। आपका मेल आईडी आप यूज़ करते हैं, उसमें डेली आपके पास पचास मेल आता है, तो उसी तरीके से आप उनको बताते हैं कि भैया मेरा प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में ये नया अपडेट है, ये नया प्रोडक्ट है, ये डिस्काउंट चल रहा है, तो आप रेगुलर बेसिस में उनको अपडेट देते रहते हैं। Social media marketing होता है जैसे ये Youtube चैनल, इस Youtube चैनल के माध्यम से आपको बिजनेस के बारे में जानने को मिलता है, स्टार्टअप के बारे में जानने को मिलता है। सो ये सोशल मीडिया जो है Facebook, ट्विटर, लिंक्डइन, जो भी आपके लिए रेलेवेंट होता है, यहाँ पे ऐसा नहीं कि हर एक सोशल मीडिया में आपको जाना पड़ेगा, आपके बिजनेस के लिए जो रेलेवेंट होता है, आपका ऑडियंस जहाँ पे है वहाँ पे आपको सो, उस सोशल मीडिया को आपको इस्तेमाल करना है, कंटेंट वहाँ पे पुटअप करना है। इधर फोटो कंटेंट हो सकता है, वीडियो कंटेंट हो सकता है, टेक्स्ट कंटेंट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। उसके अंदर यहाँ पे और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको Brand Marketing भी करना है, यानी आपके ब्रांड को भी ग्रो करना है। अगर आप फॉर एग्जांपल टूथपेस्ट सेल करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप बिस्किट बनाते हैं, यहाँ पे मैं बिस्किट खा रहा था तो मैं आपको बिस्किट दिखा रहा हूँ, तो अगर आप बिस्किट सेल कर रहे हैं तो फॉर एग्जाम्पल ये बिस्किट है, ये आप I am not sure आपको दिखेगा कि नहीं दिखेगा, ये बिस्किट जो है आप देख पा रहे हैं क्या देख रहे हैं यहाँ पे, जो ब्रांड देख रहे हैं ना, ये हॉर्लिक्स का बिस्किट है। तो जब भी मैं इस बिस्किट को सपोज किसी ने कोई लेके आया था, मैंने इसको खाया, खाने के बाद देखा अच्छा इसका टेस्ट अच्छा, तो फिर मैं क्या करूँगा, इस ब्रांड को याद रखूँगा। ये जो ब्रांड देख रहे हैं ना, इस ब्रांड को मैं याद रखूँगा। तो नेक्स्ट टाइम कोई भी अगर परचेस करने जाता है या मुझे परचेस करना है तो मैं ये ब्रांड को परचेस करूँगा। तो यहाँ पर आपके ब्रांड आइडेंटिटी को आपको एस्टैब्लिश करना है, अपने प्रोडक्ट को पुश करना है। सो Inbound Marketing में Brand Marketing भी बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है over a period of time. अगर आप अपना बिजनेस लॉन्ग टर्म करना चाहते हैं, ग्रो करना चाहते हैं, अपना ब्रांड आइडेंटिटी क्रिएट करना चाहते हैं, तो brand marketing is also a very important tool है, जिसके माध्यम से आप एक लॉयल बेस तैयार कर सकते हैं, एक लॉयल ऑडियंस तैयार कर सकते हैं, क्योंकि उनको याद रहेगा अच्छा इस कंपनी का था, इस कंपनी का था, इस कंपनी का था, इस कंपनी का था। इसलिए दुकान में क्या करते हैं, अगर आप यूपीआई करना चाहते हैं तो आप दुकानदार को क्या बोलते हैं, पेटीएम कर दो, फ़ोन पे कर दो, जी पे कर दो। तो जी पे क्या है, ब्रांड है। फ़ोन पे क्या है, ब्रांड है। पेटीएम क्या है, ब्रांड है। पर आप यूपीआई के माध्यम से ही पैसा भेज रहे हैं, ये चीज़ ध्यान में रखें। और यहाँ पे किस तरीके से Inbound Marketing करना है, जैसे यहाँ पे Youtube चैनल पे, हमारे Youtube चैनल पे आपको स्टार्टअप बिजनेस के बारे में जानने को मिलता है। आपको रेलेवेंट यूजफुल कंटेंट तैयार करना पड़ेगा। जैसे मैंने कहा है कि आप खुद भी तैयार कर सकते हैं, आप, अ, कंटेंट राइटर को हायर कर सकते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और क-, जो कंटेंट आपने तैयार किया है उसको प्रमोट कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उसका फ़ायदा मिले, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसके बारे में जान पाएँ। और नेक्स्ट हो जाता है कि कितना लाइक शेयर सब्सक्राइब हो रहा है और कौन सा जो टॉपिक है उस पर ज़्यादा लोग देखना चाहते हैं, कौन सा टॉपिक उसके ऊपर ज़्यादा आपको फोकस करना है। और फिर आपको फीडबैक लेने के बाद पता चलेगा कि अच्छा ये कंटेंट ना काम कर रहा है, वो कंटेंट काम कर रहा है, ये प्रोडक्ट काम कर रहा है, ये जो, अ, सर्विस है, ये, ये प्राइसिंग जो है ये काम कर रहा है। तो उसी तरीके से आपको समझ में आएगा। तो जैसे मैंने कहा है कि inbound marketing is one of the best ways. फिर Inbound Marketing करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि कौन सा प्रोडक्ट, कौन सा स्ट्रैटेजी काम कर रहा है, नहीं कर रहा है, कौन सा प्रोडक्ट किस तरीके से कब पोस्ट करना चाहिए तो वो कब काम कर रहा है। फिर उसके बाद आप Outbound, Outbound Marketing में फोकस कर सकते हैं। वहाँ पे आप ऐड चला सकते हैं, पेड एडवर्टीजमेंट चला सकते हैं, फिर अपने प्रोडक्ट को ईजिली रीच आउट कर सकते हैं, आप ग्रो कर सकते हैं। तो फ़ायदा क्या हुआ, Inbound Marketing से आपने क्या किया, मार्केट को टेस्ट किया और obviously it's free of cost. तो अगर आपके पास बजट नहीं है, मार्केटिंग का बजट नहीं है, एडवर्टीजमेंट का बजट नहीं है, so inbound marketing is the best thing to do. यहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइम एंड एफर्ट डालना पड़ेगा, डेफिनेटली वो आप डाल सकते हैं because you are starting out, you don't have money. But once you get the feedback कि हाँ ये काम करता है, ये काम नहीं करता है, उसके बाद फिर आप Outbound Marketing में फोकस कर सकते हैं। वहाँ पे आप ऐड चला सकते हैं, पेड एडवर्टीजमेंट चला सकते हैं, ऑफर्स, ये फ्रीबीज, ये सारे कुछ आप कर सकते हैं। तो ये एडवांटेज हो जाता है। सो इसलिए हर एक बिजनेस को, स्पेशली स्टार्टअप बिजनेस को, स्पेशली स्मॉल बिजनेसेस को डेफिनेटली Inbound Marketing में फोकस करना चाहिए, because this is one of the best, cheapest and effective way of reaching out to more and more audience, to grow your audience, to make more and more people aware about your product, brand, service and obviously your business. तो अगर आपके बिजनेस के बारे में लोग जानेंगे ही नहीं तो आपका प्रोडक्ट परचेज कहाँ से करेंगे? जितने लोगों को पता होगा उतने लोग ही आपके पास आएंगे, क्योंकि पेड एडवर्टीजमेंट आप देख रहे हैं ना, हज़ार हज़ार लाख लाख करोड़ रुपए खर्चा किया जाता है एडवर्टीजमेंट में, तो उसका तो कोई कारण होगा। This is one of the reason. अगर आपके पास हज़ार हज़ार लाख लाख करोड़ नहीं है तो इस जगह पे inbound marketing is a very effective tool for you.
तो कैसा लगा ये video? I hope this video was useful. और उसी के साथ अगर आपका कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you for watching this video and please let us know your feedback and take care, bye bye. और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपना बिजनेस ग्रो कीजिए आराम से और पैसा कमाइए।